अब पूरे भारत में लॉक डाउनकी अवधी बढ़ा दी गए है आप तीन मईри तक सभी लोगों को लॉक डाउन का पालन करना होगा 21 दिनों तक लॉक डाउन में रहने के लिए आपको बता देख फिर से घरों में रहना होगा और तमाम यमों का पालन करना होगा लॉकडाउन में लालपूर, डंगरा, टोली, पुरूलिया रोड और सर्जना चौक में किस तरह का सननाटा पसराइस का ज्वाजा लिया समधाता अंचनी ने अभरत में लगतार, कॉरोना वाइरस से जो पीली थैं, जो कॉरोना पॉजितिव हैं, उनकी संक्या बड़ती जा रही है और झार खन की बात करेंगे तो झार खन भी पूरी तरह से लॉक डाउन है और अब जो है लॉक डाउन की तिति है तीन मई तक बढ़ा दी गई है ऐसे में हम ये जरूर देखेंगे कि अब जिस तरह से प्रधान मंत्री ने कहा है कि लोकडाउन का पालन पूरे सक्ती से किया जाएगा और हर थाने इलाके में इसको लेकर थाने को एक अलग तरह की जिम्मेवारी दी गई है तो ये लालपूर चौक का नजारा है तो लालपूर चौक में अमूमन काफी भीड हुआ करती है लेकिन लोकडाउन के बाद की जो तस्वीर है वो आप देख सकते हैं कुछ रिक्षा वाले हैं कुछ जो जरूरत के जो सामान है जिने लेना है वो लोग बाहर निकले हैं तो लोकडाउन कहीं न कहीं हमारे हित की बात करता है लोकडाउन जो है हमारी सूरच्छा को लेकर किया गया है जो पुलिस कर्मी भाई हैं लगातार ये लोग खड़े रहते हैं और लोगों को समझाते भी है अब जो है लोकडाउन की जो डेट है वो भी बढ़ गया है तीन किसा लोग आप लोगों की बातों को मान रहे हैं क्या और सक्ति हो ति के जैसे अम लोग बरिया पमान रहे हैं क्या कॉछ कह आप इंसान है जो आउर व्यक्ति घूम रहा है तो उनसे पूस्ताच होती है कि भाई आप क्यों और कहां से आ रहे हैं तो ये तस्वीर है लालपूर चौक के तो ये बताए भाई आप इस काम से निकले हैं हम तब आ लेने जार से बच्चा का डेक सेल था बिटामीन डी का इसा जहन हम के हैं हमारे अलग-अलग रिपोर्टर तस्वीर को दिखा रहे हैं और यहीं एक अपील करते हैं कि आप लॉकडाउन में घारों में रहें घर में रहेंगे तो सुरक्षित रहेंगे कहीं नहीं जाएं और जो सामाजिक दूरी की जो बात है उसका पालन जरूर करें निउज 11 भारत के लिए कैमरामेन अभिदास के साथ अंजनी कुमार राची